राधे राधे दोस्तों, आज हम लोग जा रहे हैं क्लास ट्वेल्व के प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन का चैप्टर चालू करने। तो इसी के साथ हम लोग चालू करते हैं, अपना बेटर देने की कोशिश करेंगे और आशा करेंगे आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए। तो क्लास ट्वेल्व प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन। तो सबसे पहले बात करते हैं फार्मूले की। तो जब फार्मूले की बात करेंगे तो सबसे बेसिक जो फार्मूले आते हैं वो आता है साइन इनवर्स एक्स बराबर cosec inverse one upon x. इसी प्रकार अगर कॉसेक इनवर्स एक्स दिया होगा तो कॉसेक इनवर्स एक्स बराबर आएगा sine inverse one upon x. Cos inverse x बराबर होता है sec inverse one upon x. Sec inverse x बराबर होता है cos inverse one upon x. Tan inverse x बराबर होता है cot inverse one upon x. और इसी प्रकार कॉट इनवर्स एक्स बराबर जो होता है वो होता है tan inverse one upon x. तो हमारे बेसिक फार्मूले हैं। अब पहले सबसे पहले हम इनको क्या करेंगे, प्रूव करेंगे। अब इन फार्मूलों को प्रूव करेंगे कि ये इक्वल होते कैसे हैं। तो देखते हैं, सबसे पहला दे रहा है साइन इनवर्स एक्स बराबर cosec inverse one upon x. तो हमें ये प्रूव करना है कि ये कैसे इक्वल होता है। तो हमने माना sine inverse x equal a, तो ये साइन उस तरफ जाएगा इनवर्स, तो हो जाएगा एक्स बराबर साइन ए। सभी का क्या करेंगे, दोनों पक्षों का व्युत्क्रम कर देंगे। दोनों पक्षों का व्युत्क्रम करने पर जब व्युत्क्रम करेंगे तो इसका उल्टा होगा वन अपॉन एक्स, इसका उल्टा होगा वन अपॉन साइन ए।
वन अपॉन एक्स को ऐसे ही बना रहने दो, one upon x. One upon sine A होता है कॉसेक, कॉसेक ए, तो इससे अगर हम ए बराबर निकालेंगे तो कॉसेक आ जाएगा इस तरफ, और जब कॉसेक इस तरफ आ जाएगा तो हो जाएगा cosec inverse one upon x. और हमने साइन इनवर्स एक्स बराबर पढ़ा था, माना था कि साइन इनवर्स एक्स बराबर होता है ए के, मतलब ए बराबर दिया है साइन इनवर्स एक्स के, तो ए की जगह रख देंगे साइन इनवर्स एक्स बराबर cosec inverse one upon x, और इस प्रकार हमारा ये प्रूव हो गया। इसी प्रकार अगर हम चाहें तो इसे कॉसेक बराबर साइन इनवर्स एक्स प्रूव कर सकते हैं, इसको मान लें। अब इसी प्रकार इसका एक प्रूव करके दिखाते हैं, तो इसका एक प्रूव करेंगे। अब दूसरे की हम लोग बात कर रहे हैं, और दूसरा जो हम लोगों का दिया गया है वो दिया गया है, सॉरी तीसरे की बात कर रहे हैं, तीसरे की बात कर रहे हैं। तीसरा दिया है कॉस इनवर्स एक्स बराबर sec inverse one upon x, ये हमें प्रूव करता है। तो हम क्या करेंगे, हम मान लेंगे माना कॉस इनवर्स एक्स बराबर ए, हमने मान लिया कॉस इनवर्स एक्स बराबर ए के। तो जब कॉस इनवर्स एक्स बराबर ए के मानेंगे तो ए बराबर जो आएगा वो हो जाएगा, जो एक्स बराबर होगा वो हो जाएगा कॉस ए। इसका व्युत्क्रम करेंगे, वही तरीका, दोनों पक्षों का व्युत्क्रम करने पर, व्युत्क्रम का मतलब क्या है, इसको हम पलट देंगे, उल्टा कर देंगे। जब इसको हम उल्टा करेंगे तो ये आएगा वन अपॉन एक्स और ये आएगा one upon cos A. One upon x को ऐसे ही बना रहने दो, वन अपॉन कॉस ए के लिखेंगे सेक ए। सेक इस तरफ आएगा तो ए बराबर हो जाएगा sec inverse one upon x, और ए बराबर हमने क्या माना था, कॉस इनवर्स एक्स, तो ये हो गया कॉस इनवर्स एक्स बराबर sec inverse one upon x. और इस प्रकार हमारा ये फार्मूला क्या हुआ, प्रूव हो गया। जैसा कि हम लोग देख रहे हैं, कोशिश आशा करते हैं आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। इसके बाद तीसरा आप लोग इसी प्रकार प्रूव करेंगे, जिसको समझ में नहीं आ रहा है वो कमेंट्स बॉक्स में जाके मैसेज कर देंगे, तो कमेंट्स जब करेंगे तो हम दोबारा इसको एक्सप्लेन कर देंगे जो भी समझ में ना आए।
इसके बाद आगे के फार्मूले देखते हैं। तो जब आगे के फार्मूले देखेंगे तो देखते हैं कि जो हमारा होता है sine inverse x plus cos inverse x बराबर होता है पाई बाई टू। इसी प्रकार tan inverse x plus cot inverse x बराबर होता है pi by two. Cosec inverse x plus sec inverse x बराबर होता है पाई बाई टू। अब इन तीनों को भी हम प्रूव करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग पहला देखते हैं कि हम लोग क्या करेंगे, प्रूव that मतलब सिद्ध कीजिए कि sine inverse x plus cos inverse x बराबर पाई बाई टू। तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो हम लोग देखेंगे, लिखेंगे माना साइन इनवर्स एक्स बराबर ए के, तो x बराबर जो होगा वो हो जाएगा साइन ए के। क्या हो जाएगा भैया, x बराबर हो जाएगा साइन ए। अब जब x बराबर आ गया साइन ए तो x बराबर इसको हम लिख सकते हैं कॉस नब्बे माइनस ए, और नाइन्टी को जब रेडियन बदलते हैं तो आता है पाई बाई टू, तो pi by two minus A, ये हो गया। कॉस को जब इस तरफ लाएंगे तो हो जाएगा cos inverse x equal cos pi by two minus A. क्या हो जाएगा, हो जाएगा कॉस इनवर्स एक्स बराबर cos pi by two minus A हो जाएगा। इसके बाद ये कॉस इस तरफ हट जाएगा, ये कॉस इस तरफ आ जाएगा। अब कॉस इनवर्स इतना आ गया, ए इस तरफ माइनस का है, इस तरफ आएगा प्लस का हो जाएगा, तो प्लस के ए प्लस के कॉस इनवर्स एक्स इक्वल आएगा पाई बाई टू। और ए बराबर हम लोगों ने कितना माना था, साइन इनवर्स एक्स के, तो हो जाएगा sine inverse x plus cos inverse x बराबर पाई बाई टू। तो ये हमारा पहला जो था वो सिद्ध हो गया, ठीक, हेंस प्रूव्ड, मतलब इति सिद्धम। आशा करते हैं आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। जिसको समझ में नहीं आया है वीडियो को बैक करें और बैक करके पुनः देखें, फिर से समझने की कोशिश करें। स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए, थोड़ा हटे जा रहा है। इसके बाद अब हम लोग क्या करते हैं, सेकंड प्रूफ करते हैं। जब दूसरे को देखते हैं तो दूसरा दे रहा है tan inverse x plus cot inverse x बराबर पाई बाई टू। इसको हमें क्या करना है, प्रूव करना है। लिखेंगे हल। जब हम लोग हल करेंगे तो वही तरीका हमने माना, tan inverse x equal a के, क्या मान लेंगे, tan inverse x equal a. तो x बराबर जो होगा वो टेन उस तरफ जाएगा, आ जाएगा टेन। एक्स बराबर टेन, टेन को लिख सकते हैं हम कॉट नाइन्टी मतलब pi by two minus theta होता है, मतलब ए। कॉट इस तरफ कॉट है, अगर इस तरफ लाएंगे तो हो जाएगा कॉट इनवर्स, तो कॉट इनवर्स एक्स बराबर cot pi by two minus a. ये हो गया हमारा, सॉरी कॉट जब इस तरफ आएगा तो इस तरफ से कॉट क्या होगा, हट जाएगा। तो कॉट इनवर्स एक्स ए था माइनस का, इस तरफ आएगा ए हो जाएगा प्लस का, बराबर पाई बाई टू। ए की वैल्यू रखेंगे, जब ए की वैल्यू रखेंगे तो ए बराबर हमने क्या लेट किया है, क्या माना है, ए बराबर माना है टेन इनवर्स एक्स, तो ए की जगह रखेंगे tan inverse x plus cot inverse x बराबर पाई बाई टू। तो ये भी हमारा क्या हुआ, ये भी हमारा सिद्ध हो गया। अब तीसरा, जैसे उसमें एक क्वेश्चन छोड़ दिया था, एक प्रूविंग कहा था खुद करना, इसी प्रकार इसको, इस थर्ड वाले को आप लोग स्वयं करना, जिसको समझ में ना आए कमेंट्स करना, दोबारा हम बताएंगे। ठीक, स्क्रीनशॉट ले लीजिए जिसको लेना है। आशा करते हैं आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा।
इसके बाद हम लोग अगले सूत्र की तरफ बढ़ते हैं, आगे देखते हैं। तो साइन इनवर्स एक्स, अगर साइन इनवर्स एक्स को कॉस में बदलेंगे तो आता है cos inverse under root one minus x square. और इसी प्रकार इसको अगर हम साइन को डायरेक्ट टेन में बदलना हो तो होता है tan inverse x upon under root one minus x square. अब देखते हैं इसको हम प्रूव करते हैं कि ये तीनों आपस में बराबर हैं या नहीं। तो कैसे प्रूव करेंगे, सबसे पहले इसको हम हल करेंगे। तो इसको हल करते हैं तो हमने लिया माना साइन इनवर्स एक्स बराबर ए, क्या मान लिया, साइन इनवर्स एक्स बराबर ए के। तो एक्स बराबर जो आएगा वो आएगा साइन ए के। तो x equal sine inverse x को लिख सकते हैं हम under root cos square A. Sine A को क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट के अंदर कॉस स्क्वायर ए। आप लोगों ने पढ़ा होगा जैसे कोई संख्या है इसमें स्क्वायर और अंडर रूट दोनों एक साथ लगे हुए हैं तो इसका स्क्वायर और अंडर रूट दोनों हट जाते हैं, बचता है एक्स। अर्थात अगर हम इसको पुनः हम क्या करेंगे, अंडर रूट के अंदर लिखेंगे, सॉरी ये कॉस स्क्वायर है, क्या कर रहे हैं इसमें, क्या करेंगे, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, जब वर्ग करेंगे तो देखेंगे इसका स्क्वायर होगा एक्स स्क्वायर, इसका स्क्वायर होगा sine square A. X square equal sine square को हमें लाना है कॉस में, तो साइन को कॉस में बदल देंगे, होता है one minus cos square A. अब इसको हम लोग इस तरफ लेके आ रहे हैं, तो जब इसको इस तरफ लेके आएंगे तो ये माइनस वाला जब इस तरफ आएगा तो हो जाएगा प्लस का कॉस स्क्वायर ए, ये वन अपनी जगह पे है। और एक्स स्क्वायर जब इस तरफ जाएगा तो एक्स स्क्वायर माइनस प्लस का था तो इस तरफ हो जाएगा माइनस का। ये आप लोगों को बनाना नहीं है, ये हम समझाने के लिए बता रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर है। अब अगर हम इसका क्या करें, स्क्वायर रूट ले लें, दोनों पक्षों का क्या करें, वर्गमूल ले लें, तो हो जाएगा cos A equal under root one minus x square. ये आ गया, तो ए बराबर आ जाएगा, ये इस तरफ चला जाएगा कॉस, तो हो जाएगा cos inverse under root one minus x square. और ए बराबर हम लोगों ने क्या माना था, ए बराबर हमारा था साइन ए के, तो ये हो जाएगा sine A equal cos inverse under root one minus x square.
ये हमारा प्रूव हो गया, ये आ गया पहला हमारा प्रूव हो गया। अब ये हमें दूसरा क्या करना है, अभी हमें टेन के रूप में लाना है। अब जब टेन के रूप में लाएंगे तो बस हम यहाँ से उठा लेंगे, कहाँ से, साइन इस कॉस स्क्वायर, क्योंकि इसी से ही आया है। तो हम इसको उठाएंगे कॉस स्क्वायर ए बराबर ए बराबर वन माइनस एक्स स्क्वायर। यहाँ से हम लोग सॉल्व करेंगे इसको। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो दोनों पक्षों का व्युत्क्रम ले लेंगे, दोनों पक्षों का व्युत्क्रम करने पर, जब दोनों पक्षों का व्युत्क्रम करेंगे तो ये आ जाएगा one upon cos square A, ये हो जाएगा one upon one minus x square. ठीक है भैया, वन अपॉन कॉस ए होता है सेक स्क्वायर ए बराबर one upon under root one minus x square. हमें लाना है टेन में, तो सेक को बदलेंगे टेन में। सेक स्क्वायर ए बराबर होता है one plus tan square A बराबर one upon one minus x square. तो ये टेन स्क्वायर ए जो है ये हो जाएगा one upon one minus x square minus one. तो टेन स्क्वायर ए जो आएगा वो आ जाएगा one minus x square. LCM लेंगे तो इसमें जब इसका गुणा होगा माइनस वन में, तो माइनस वन का वन में करेंगे तो माइनस के वन, ठीक है, माइनस वन का माइनस में करेंगे तो प्लस का हो जाएगा, वन का एक्स स्क्वायर में करेंगे प्लस के एक्स स्क्वायर, ये कट गया। Tan square A equal x square upon one minus x square. तो ये टेन ए जो आएगा वो आएगा, जब इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो ये आ जाएगा एक्स, ये आ जाएगा अंडर रूट के अंदर वन माइनस एक्स स्क्वायर। शायद वीडियो कट रहा है इसलिए इधर लिखे दे रहे हैं, जब इधर लिखेंगे तो आएगा, इधर भी शायद कट जाएगा, इधर लिखते हैं। यहाँ से जब लेंगे टेन स्क्वायर ए बराबर आ रहा है एक्स स्क्वायर अपॉन में वन माइनस एक्स स्क्वायर, तो वर्गमूल लेंगे तो आएगा tan A equal x upon one minus x square. अब ए बराबर ये टेन उस तरफ जाएगा, tan inverse x upon one minus x square, इसमें भी अंडर रूट हो जाएगा ना, तो ए की जगह हम लेंगे साइन इनवर्स ए बराबर tan inverse x upon under root one minus x square. तो इस प्रकार हमने देखा कि साइन इनवर्स एक्स बराबर ये भी है और साइन इनवर्स एक्स बराबर ये भी है, साइन इनवर्स एक्स, क्योंकि ए की वैल्यू थी साइन इनवर्स एक्स। तो इस प्रकार हमारा क्या हुआ, ये भी सिद्ध हो गया। ठीक, इसके बाद आगे बढ़ते हैं।
इसके बाद कॉस में बात करते हैं। तो कॉस इनवर्स एक्स बराबर होता है sine inverse under root one minus x square बराबर tan inverse under root one minus x square upon x. तो अब हमें इसको प्रूव करना है, इसको हमें प्रूव करना है, तो इसमें भी वैसे ही करेंगे। तो इसमें जब हम देखेंगे तो जब प्रूव करेंगे तो क्या करेंगे, तो मान लेंगे माना कॉस इनवर्स एक्स बराबर ए के, तो एक्स बराबर जो आएगा वो आ जाएगा, और इसी तरफ करें कॉस इनवर्स एक्स बराबर हमने मान लिया ए के। जब इसको ए मान लिया तो एक्स बराबर जो आएगा वो कॉस इस तरफ जाएगा, तो इनवर्स हट जाएगा, ये आ जाएगा कॉस ए। फिर उसी तरीके दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे। जब दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो इसका वर्ग होगा एक्स स्क्वायर, इसका वर्ग होगा कॉस स्क्वायर ए। तो अब इसको हमें लाना है साइन में, तो कॉस स्क्वायर ए को चेंज करेंगे साइन में, तो एक्स स्क्वायर बराबर होगा one minus sine square A. ये है हमारा क्या, माइनस का। तो जब ये माइनस का है और माइनस वाले को लाएंगे इस तरफ तो ये काय का हो जाएगा, प्लस का, और ये है प्लस का तो ये उस तरफ जाएगा, काय का हो जाएगा, माइनस का। तो बस यही हमें करना है। क्या करना है कि साइन स्क्वायर को इस तरफ लाए तो हो गया प्लस का sine square A, one minus x square उस तरफ गया तो ये हो गया माइनस का। ये आपको नहीं लगाना है, ये केवल हम बता रहे हैं। तो sine A equal under root one minus x square, तो ए बराबर जो आएगा वो आ जाएगा sine inverse under root one minus x square के। इसको इस तरफ लिखे दे रहे हैं। तो जो साइन ए आएगा, जो ए आएगा वो ए बराबर जो होगा वो हो जाएगा sine inverse under root one minus x square. तो ए की जगह रखेंगे कॉस इनवर्स एक्स, क्योंकि ए बराबर जो हमने मान कॉस इनवर्स एक्स बराबर माना था ए के, तो ए की जगह वैल्यू रखेंगे, वो रखेंगे cos inverse x, sine inverse under root one minus x square. एक चीज़ तो हमारी प्रूव हो गई, वो क्या प्रूव हो गई कि कॉस इनवर्स एक्स बराबर साइन इनवर्स एक्स के, इस sine inverse under root one minus x square के। अब हमें प्रूव करना है ये टेन वाला, तो फिर वही तरीका, जहाँ से स्क्वायर था वहीं से उठा लेंगे हम लोग। तो स्क्वायर में क्या आया था, cos square A equal x square, इसी जगह से हम लोग सॉल्व करेंगे। तो कॉस स्क्वायर को फिर पुनः सेक में बदलेंगे तो होता है क्या, उल्टा कर देंगे one upon cos square A, इसका one upon x square. One upon cos square होता है सेक स्क्वायर लगा है तो सेक स्क्वायर ए बराबर one upon x square. Sec को बदलेंगे टेन में तो होता है one plus tan square A बराबर one upon x square. Tan square A लेंगे तो हो जाएगा one upon x square minus के वन, तो टेन स्क्वायर ए बराबर होगा एक्स स्क्वायर एलसीएम लिया वन माइनस एक्स स्क्वायर। इसका वर्गमूल लेंगे तो इसका जब वर्गमूल लेंगे तो आएगा टेन ए, इसका वर्गमूल लेंगे तो ऊपर आएगा under root one minus x square और इसका वर्गमूल आएगा एक्स स्क्वायर रूट। इससे अगर हम ए बराबर लेंगे तो टेन उस तरफ जाएगा तो हो जाएगा tan inverse one minus x square upon x. अब ए की वैल्यू रखेंगे तो ए बराबर हम लोगों ने क्या माना था, ए बराबर था कॉस इनवर्स एक्स के, तो ए की जगह रखेंगे cos inverse x, tan inverse under root one minus x square upon x. तो ये भी हमारा प्रूव हो गया। ठीक, बात समझ में आई, क्लियर? आशा करते हैं आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। इसी के साथ हम लोग आगे के फार्मूलों की तरफ बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं टेन के फार्मूले की। जब टेन के फार्मूले की बात करेंगे तो टेन इनवर्स एक्स बराबर होता है sine inverse x upon under root one plus x square बराबर होता है cos inverse one upon under root one plus x square. तो हम लोगों को भी इसे प्रूव करना है।
वही तरीका, थोड़ा इस बार फास्ट चलेंगे क्योंकि आपको काफ़ी समझा चुके हैं दो क्वेश्चन इसी टाइप से के। तो इसको करेंगे माना, जब हल करेंगे तो लिखेंगे माना टेन इनवर्स एक्स बराबर ए के, तो एक्स बराबर जो आएगा वो आएगा टेन ए के। क्या करेंगे इसके बाद, दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे। तो जब वर्ग करेंगे दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, बहुत आराम से समझते चलेंगे, आराम आराम से, बिल्कुल धीरे धीरे सब समझ में आएगा। इसको करेंगे एक्स स्क्वायर बराबर, इसको करेंगे टेन स्क्वायर ए। एक्स बराबर जब निकाल, जब ये आ गया इतना एक्स स्क्वायर, अब हम टेन स्क्वायर ए को चेंज करेंगे किसमें, सेक स्क्वायर ए में। तो सेक में चेंज करेंगे तो ये आएगा सेक स्क्वायर ए और माइनस के वन, माइनस वन इस तरफ आएगा प्लस का हो जाएगा, मतलब सेक स्क्वायर ए अपनी जगह रहा, वन इस तरफ आ गया तो वन हो गया प्लस का, या ऐसे समझ लो जिससे कन्फ्यूजन ना हो। वन को इस तरफ लाए हो गया वन प्लस एक्स स्क्वायर बराबर सेक स्क्वायर ए। इससे अगर हम सेक ए निकालेंगे तो इस तरफ अंडर रूट लग जाएगा, वन प्लस एक्स स्क्वायर बराबर सेक ए। इसका उल्टा करेंगे तो वन अपॉन सेक ए आएगा, इसका उल्टा करेंगे आएगा one upon under root one plus x square. इसमें करेंगे वन अपॉन सेक ए होता है कॉस ए, तो कॉस ए बराबर one upon under root one plus x square. अब क्या करेंगे, वही तरीका, कॉस को उस तरफ ले जाएंगे, इन्वर्स हो जाएगा, तो ए बराबर cos inverse one upon under root one plus x square. और ए बराबर हमारा क्या था, टेन इनवर्स एक्स के, तो ए की जगह रखेंगे टेन इनवर्स एक्स बराबर cos inverse one upon under root one plus x square. तो ये क्या हुआ, हमारा एक चीज़ तो निकल आया कि टेन इनवर्स एक्स बराबर होता है इतने के। अभी हमें ये साइन वाला लाना है, तो साइन वाला लाने के लिए क्या करेंगे, हम लोग यहीं से उठा देंगे कॉस से। तो कॉस ए बराबर है, कॉस ए बराबर कितना दिया है, one upon under root one plus x square. वर्ग करेंगे, जब वर्ग करेंगे तो ये हो जाएगा cos square A one upon one plus x square. अब कॉस स्क्वायर ए की जब बात करेंगे तो कॉस स्क्वायर ए को हम साइन में तोड़ेंगे तो होता है one minus sine square A. Sine में क्यों तोड़ा, क्योंकि हमें लाना किसमें, साइन में, upon one plus x square. Sine को हम इस तरफ ले गए, प्लस का हो गया, वन माइनस इसको हम इस तरफ लेके आए, माइनस का हो गया one upon one plus x square. LCM लेंगे वन प्लस एक्स स्क्वायर, इसका इधर गुणा one plus x square minus one बराबर साइन स्क्वायर है, वन से वन कैंसिल, बचा x square upon one plus x square बराबर साइन है। तो जब ए बराबर लेंगे इससे, इससे तो इसी एक्स आ जाए, स्क्वायर हटाएंगे, जब वर्गमूल लेंगे तो ये आएगा x upon under root one plus x square बराबर साइन ए। इतना आ गया। अब इतना आ गया तो साइन को इस तरफ लाएंगे तो ए बराबर जो आएगा वो आएगा sine inverse x upon under root one plus x square. और ए की जगह हम लोग वैल्यू किसकी रख क्या रखेंगे, ए बराबर हम लोगों ने लिया था टेन इनवर्स एक्स, तो ए की जगह रखेंगे टेन इनवर्स एक्स बराबर sine inverse x upon under root one plus x square. तो हमारा नेक्स्ट ये भी फार्मूला क्या हुआ, प्रूव हो गया। ठीक, आशा करते हैं समझ में आ गया होगा आप सबको। आराम से समझते जाइए, जो भी हो दिक्कत हो आप कमेंट्स में कमेंट्स कीजिए कमेंट्स बॉक्स में। उसके बाद इसको अगर से एक बार समझ में नहीं आ रहा है वीडियो को पीछे ले जाइए और रिवर्स में ले जाके पुनः देखें। इसके बाद आगे फार्मूलों की तरफ बढ़ते हैं तो देखते हैं sine inverse x plus sine inverse y बराबर जो होता है वो होता है sine inverse x under root one minus y square plus y under root one minus x square. इसी प्रकार जो अगला फार्मूला होता है वो क्या होता है, वो होता है sine inverse x minus sine inverse y बराबर sine inverse x under root one minus y square. जब यहाँ प्लस तो यहाँ प्लस, जब यहाँ माइनस तो यहाँ भी आ जाएगा माइनस, माइनस के y under root one minus x square. बस केवल और केवल किसमें फ़र्क आया है, चिन्ह में फ़र्क आया है। जब यहाँ प्लस तो यहाँ प्लस, जब यहाँ माइनस तो यहाँ माइनस। तो ध्यान रखेंगे इस बात को।
इसके बाद बात करते हैं किसके, कॉस के फार्मूले की। तो cos inverse x plus cos inverse y बराबर होता है कॉस इनवर्स एक्स वाई, जब यहाँ प्लस तो यहाँ माइनस, माइनस के under root one minus x square under root one minus y square. ये हमारा नेक्स्ट आ गया। इसके बाद देखते हैं cos inverse x minus cos inverse y बराबर आएगा कॉस इनवर्स एक्स वाई, जब यहाँ प्लस तो यहाँ माइनस, जब यहाँ माइनस तो यहाँ plus, under root one minus x square one minus y square. ये हो गए साइन कॉस के चार फार्मूले, एक प्लस के लिए माइनस प्लस माइनस, ये हो गए। ठीक, इनमें से एक हम प्रूव करके दिखाई दे रहे हैं आप लोगों को। ठीक, हो सकता है वीडियो में कभी-कभी जब हम साइड में लिखते हैं तो उसमें हम स्क्रीन से बाहर बाहर हो जाएं, स्क्रीन में ना आए, तो उसके लिए आप लोग घबराना नहीं, आपको ये दिखना चाहिए, ज़रूरी नहीं कि हम दिखें या ना दिखें। ठीक, तो इसमें से एक हम लोग प्रूव कर देते हैं, ये पहला वाला प्रूव करके दिखाते हैं, बाकी आप लोग खुद करेंगे। तो इसको सॉल्व करेंगे। तो कैसे सॉल्व करेंगे, हमने माना साइन इनवर्स एक्स बराबर ए के तथा साइन इनवर्स वाई बराबर बी के। तो हम साइन, अब इससे अगर हम देखेंगे तो जो x बराबर आएगा वो आएगा साइन ए, जो y बराबर आएगा वो आएगा साइन बी के। अब फार्मूला लगाएंगे साइन ए प्लस बी का, जो आप लोगों ने क्लास टेंथ में पढ़ा होगा, क्लास इलेवेंथ में पढ़ा होगा। तो साइन ए प्लस बी बराबर होता है sine A cos B plus cos A sine B, sine A plus B बराबर। साइन ए को तो कोई दिक्कत नहीं क्योंकि साइन ए की हमें वैल्यू पता है, लेकिन साइन कॉस बी की तो पता नहीं है। हमें पता किसकी है, हमें किसकी पता है, हमें पता है साइन बी की। तो इसको हम साइन बी के रूप में तोड़ने की कोशिश करेंगे। तो कॉस ए बराबर होता है, इसको लिख सकते हैं हम अंडर रूट के अंदर कॉस स्क्वायर बी। अभी बताया था कि जब कोई संख्या को हम स्क्वायर अंडर रूट लगा होता है तो अगर रूट को हटा सकते हैं, अगर नहीं लगा है तो अगर दोनों चीज़ लगाएंगे तो एक साथ लगाएंगे, तो स्क्वायर और अंडर रूट एक साथ लगेगा।
प्लस ऐसे ही आपको साइन ए की वैल्यू नहीं पता, कॉस ए की वैल्यू नहीं पता है, हमें किसकी पता है, साइन की, तो इसको बदलने के लिए इसको हम अंडर रूट के अंदर ले जाएंगे तो आ जाएगा cos square A sine B. तो फिर वही sine A plus B equal sine A, cos square A बराबर होता है one minus sine square A, यहाँ बी दे रहा है तो आएगा बी, सेम इसमें हो जाएगा, ये आएगा, इसको साइन बी को पहले लिख लो और इसको तोड़ेंगे तो वन माइनस इसका हो जाएगा साइन स्क्वायर ए, तो sine A plus B equal sine A. अब इसकी वैल्यू पुट कर दीजिए, जब वैल्यू पुट करेंगे तो साइन ए बराबर था एक्स के, तो यहाँ आएगा x under root one minus sine B की जगह रखेंगे वाई, तो यहाँ आएगा वाई का square plus sine B, sine B की जगह रखेंगे वाई, और ये हो जाएगा under root one minus x square. तो ए प्लस बी बराबर जो आएगा, साइन उस तरफ जाएगा, हो जाएगा sine inverse x under root one minus y square plus y under root one minus x square. अब हम क्या करेंगे, ए और बी की वैल्यू रखेंगे, तो ए बराबर था साइन इनवर्स एक्स के, तो साइन इनवर्स एक्स, बी बराबर था, बी बराबर दे रहा साइन इनवर्स वाई के, साइन इनवर्स वाई बराबर sine inverse x under root one minus y square plus y under root one minus x square. तो इस प्रकार ही हमारा पहला फार्मूला प्रूव हो गया। बाकी आप लोग इसी तरीके से करेंगे, जिसको कोई दिक्कत होगी तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स लिख के बताएंगे। मैं स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बाकी जो तीनों फार्मूले हैं उन्हें आप स्वयं करेंगे। इसके बाद आगे फार्मूलों की तरफ बढ़ते हैं, टेन की तरफ। तो जब टेन की तरफ बढ़ेंगे तो हो गया, होता है tan inverse x plus tan inverse y बराबर tan inverse x plus y upon one minus x y. अगर हम बात करें tan inverse X minus tan inverse y की, तो होता है टेन इनवर्स, बस जैसे यहाँ चिन्ह चेंज हुआ इनकी जगह भी चिन्ह चेंज कर देंगे, तो x minus y upon one plus x y, बस साइन चेंज हो जाएंगे, साइन मतलब चिन्ह। फिर इसके बाद कॉट की बात करते हैं, तो अगर कॉट की बात करेंगे तो होता है cot inverse x plus cot inverse y बराबर cot inverse one minus x y, नहीं sorry, x y minus one upon x plus y. इसी प्रकार अगर हम बात करेंगे किसकी, cot inverse x minus cot inverse y की, तो होगा cot inverse x y plus one upon y minus x. यहाँ इसको ध्यान देंगे कि क्या होगा, वाई पहले होगा, एक्स हमारा जो होगा वो बाद में होगा। अब इसमें प्रूव करते हैं, तो पहला इसमें भी प्रूव कर लेते हैं, इसी को प्रूव करते हैं हम लोग। तो हमने क्या किया, माना, क्या माना, टेन इनवर्स एक्स बराबर ए कॉमा टेन इनवर्स वाई बराबर बी के। तो इससे जब हम निकालेंगे तो टेन उस तरफ जाएगा तो टेन ए बराबर जो आएगा वो आएगा एक्स के, और जो टेन बी बराबर आएगा वो आएगा किसके, वाई के। यहाँ तक बात समझ में आई। इसके बाद फार्मूला वही टेन ए प्लस बी का, जो आप लोग पिछली क्लासों में पढ़ चुके हैं, होता है tan A plus tan B upon one minus tan A tan B. तो टेन ए प्लस बी बराबर टेन ए की जगह रखेंगे एक्स, टेन बी की जगह रखेंगे y, one minus x y. Tan उस तरफ जाएगा तो ए प्लस बी बराबर हो जाएगा tan inverse x plus y upon one minus x y. A की जगह वैल्यू रखेंगे, ए की जगह रखेंगे tan inverse x plus tan inverse y, क्योंकि ए बराबर दे रहा था टेन इनवर्स एक्स, तो ए की जगह रख दिया टेन इनवर्स एक्स। बी बराबर दे रहा था टेन इनवर्स वाई, बी की जगह रखेंगे टेन इनवर्स वाई, बराबर हो गया tan inverse x plus y upon one minus x y.
इस प्रकार से हमारा ये क्या हुआ, प्रूव हो गया। बाकी सभी आप इसी प्रकार से करेंगे।